हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं saroj. बहुत दिनों के बाद मैं फिर से एक video लेकर के आया हूं। तो इतने दिन मैं क्या कर रहा था जिस वजह से मैं video लेकर के नहीं आ पाया था। मेरे साथ एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था, वो भी थोड़ा देरी पे आपको जानने के लिए मिल जाएगा। तो पहले मैं ये Cycle के बारे में आप लोगों को बता दूं। आप लोगों के पास कोई भी Cycle है उस पर आप लोग ये ध्यान दीजिएगा, सामने वाला चक्का हो या पीछे वाला चक्का पे कभी ना कभी इस टाइप से एक साइड पर सट गया है। तो ये वाला प्रॉब्लम क्यों होता है, कैसे होता है और सॉल्व कैसे होता है, किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, सारा कुछ डिटेल्स में बताया गया है। तो video को बिना स्किप किए पूरा फुल video को देखिएगा, आप लोगों को भी समझ में आ जाएगा। तो अब क्या एक्सीडेंट हुआ था ये आप लोग देख लीजिए। दुर्गा पूजा के टाइम पे महालया का दिन मेरा हाथों में अनार ब्लास्ट कर गया था। इस वजह से मेरा हाथ पूरा ही डैमेज हो चुका था, एकदम पूरा खराब से, जिसके वजह से मैं कुछ भी काम नहीं कर पा रहा था। तो मैं video कौन सा लाता, मैं तो Cycle वाला ही सर्विस करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। इसीलिए कोई भी मैं video ना बना पाया, ना कुछ काम कर पाया हूँ। एक महीने के करीब में मेरा पूरा हाथ ठीक होने के लिए लग गया, पूरा एकदम बहुत ही दर्द था, बहुत ही जलन था। अभी मेरा हाथ पहले से बहुत ठीक है, इसीलिए मैं नया video लेकर के आ चुका हूँ। इतना देर से video लाने के लिए आप लोगों से मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। और video जब आ ही गया है तो इस video को पहले video जैसा ही सपोर्ट कीजिएगा और प्यार दीजिएगा। तो चलिए बिना देरी किए कर लेते हैं video को स्टार्ट। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे अपना हीरो स्प्रिंट की तरफ से एक Cycle आया हुआ है मेरे पास सर्विस कराने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आकर के व्हील जो है एक साइड पे पूरा सट चुका है। और ये जो है क्विक रिलीज से भी आप लोग अगर देखिएगा तो क्विक रिलीज के पास से ये एक्सेल होगा, वहाँ पर देखिएगा कि आप लोगों का एकदम सही है, लेकिन एक जगह आकर के यहाँ पे सट गया है। तो यहाँ पे रिम वगैरह कुछ बेंड नहीं है, इसका दिक्कत जो है हब से है। क्या दिक्कत है वो चल करके आगे पूरा एकदम डिटेल्स के साथ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और रिपेयर करके भी बताऊँगा किस तरीके से होता है। अगर आप लोगों का रिम वगैरह बेंड होता है तो यहाँ से आप लोगों को व्हील घुमाने से पता चल जाएगा, कहीं ना कहीं एक जगह आकर के सटेगा। ये कंटिन्यूस पूरा एक ही जगह पे सटा हुआ है एक साइड पे आकर के, तो ये वाला जो है हब का दिक्कत है। ये वाला प्रॉब्लम आप लोग जो है कि घर बैठे ही कर सकते हैं आराम से, कोई भी टेक्नीशियन के पास ले जाने का जरूरत नहीं है, आराम से घर पे ही आप लोग कर सकते हैं इसको रिपेयर। तो चलिए किस तरीके से किया जाता है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले Cycle को उल्टा करके इसका व्हील जो है निकाल लेंगे बाहर, उसके बाद सारा कुछ एक एक करके खोल लेंगे। तो इस तरीके से अपना व्हील को बाहर निकाल लेना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे डिस्क ब्रेक साइड पे एक्सेल जो है बहुत ज्यादा हिल रहा है, लग रहा है कि एक्सेल जो है अंदर से टूट चुका है। एक्सेल यहाँ पे टूटा, अंदर से जो है सारा कुछ यहाँ पे डैमेज हुआ है, कप वगैरह सारा कुछ यहाँ पे डैमेज हुआ है। तो किस तरीके से हुआ वो दिखा देते हैं। तो दूसरे साइड पे देखिएगा उतना ज्यादा प्ले नहीं है, इस साइड से सही है, तो इसी की वजह से ये प्रॉब्लम आया है। तो एक चीज और यहाँ पे अगर आप लोग दिवाली के टाइम पर अनार वगैरह जला रहे हैं तो सेफली जलाइएगा। मैं भी बहुत ही सेफली जला रहा था, फिर भी जो है यहाँ पे ब्लास्ट करने की वजह से मेरा हाथ पे इतना ज़्यादा चोट आ चुका है, जो कि मेरा एक महीना पूरा बर्बाद हो चुका है और अभी भी मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ सही से।
बहुत ही ज़्यादा दर्द है, बहुत ही ज़्यादा जलन है, इसीलिए थोड़ा सा video आज लॉन्ग हो जाएगा क्योंकि बहुत ही स्लो में काम कर रहा था यहाँ पे। तो चलिए बिना देरी के काम पे ध्यान दे देते हैं, क्या क्या डैमेज हुआ वो देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अपना जो है क्विक रिलीज को निकालेंगे, उसके बाद जो है अंदर वाला होला एक्सेल को भी यहाँ पे निकालेंगे, उसके बाद ही अपना पता चलेगा क्या क्या दिक्कत है। तो देख सकते हैं एक एक करके मैं सारा चेक नट वगैरह, अंदर का बैरिंग वगैरह सारा कुछ यहाँ पे खोल ले रहा हूँ, उसके बाद ही आप लोगों को दिख जाएगा क्या प्रॉब्लम आया है और किस वजह से ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है। अपना डिस्क ब्रेक साइड तो आसानी से चेक नट वगैरह बैरिंग वगैरह खुल जाता है, लेकिन Freewheel साइड पे अपना खुलता नहीं है क्योंकि अंदर जो डस्ट कैप लगा हुआ रहता है वो आकर के Freewheel के अंदर लग के सट के रह जाता है। इसी वजह से जो है कि वो एक्सेल बाहर के तरफ नहीं आता है। तो सबसे पहले अपना जो है Freewheel को यहाँ खोल लेना पड़ेगा, तभी जाकर के यहाँ पे अपना सारा एक्सेल वगैरह बाहर बाहर की तरफ आएगा। Freewheel को खोलने के लिए अपना एक स्पेशल सा टूल आता है, मेरा बहुत सारा video पे दिया हुआ है, इसका डिस्क्रिप्शन पे भी मैं ये लिंक दे दूंगा आपका टूल्स का, आप लोग ऑनलाइन से परचेस कर सकते हो उसको। तो यहाँ पे अपना Freewheel जो है खुल चुका है, उसके बाद सारा अपना हब कॉन वगैरह एक्सेल वगैरह सारा कुछ यहाँ पे निकालेंगे, एक एक करके सारा जितना भी बॉल वगैरह है सारा कुछ निकालेंगे और क्लीन करेंगे बढ़िया तरीका से, ताकि अपना जो है प्रॉब्लम क्या है वो देख पाए हम लोग। तो सबसे पहले अपना डिस्क ब्रेक साइड ही क्लीन करेंगे क्योंकि डिस्क ब्रेक साइड ही अपना ज़्यादा प्रॉब्लम दिख रहा था इसी वजह से। तो यहाँ पे अपना देख सकते हैं कप जो होता है हब कप, उसको अपना यहाँ क्लीन करने के बाद कितना डैमेज आप लोगों को दिख रहा होगा, कितना अंदर की तरफ चला गया है, एक साइड से पूरा घिस चुका है। ये वाला प्रॉब्लम की वजह से ज़्यादातर ऐसा होता है। तो बढ़िया से आप लोग देख लीजिएगा, ये जो है हब कप अंदर की तरफ घुस चुका है, इसी वजह से ये जो प्रॉब्लम है आया था। तो ये वाला काम आप लोगों को लग रहा होगा कि बहुत ही आसान है, नॉर्मली कप खोल करके कप चेंज करके मैं दिखा देता, तो यहाँ पे ये ऐसा नहीं है। ये हब जो है ये दूसरा टाइप का हब है जिसके ऊपर जो है स्क्रू वगैरह सारा कुछ लगा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हब कॉन वगैरह सारा कुछ यहाँ पे डैमेज जो है मैं वो भी दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को। तो स्क्रू का बात क्या बता रहे थे मैं, थोड़ा देरी में ही आप लोगों को पता चल जाएगा। तो पहले आप लोग देख लीजिएगा, ये हब ऊपर से आप लोगों को नॉर्मल एकदम हब दिख रहा होगा, एकदम नॉर्मल से ही जैसे कि अपना यूज़ करते हैं वैसा टाइप का, लेकिन नहीं है। ये हब ओल्ड मॉडल है, पहले के टाइम पे आता था ये वाला हब। अभी बहुत ही सारा नया नया मॉडल आ चुका है जिसमें ऐसा करके प्रॉब्लम नहीं आता है। ये पहले वाला प्रॉब्लम में आ रहा था, तभी जा कर के ये कंपनी वालों ने सारा सब मिल करके ये हब को चेंज किया है। तो यहाँ पे अंदर से आप लोग देख सकते हैं कुछ स्क्रू दिख रहा होगा जिसके मदद से यहाँ पे डिस्क ब्रेक का जो रोटर बैठता है उसका एडोप्टर बैठाने के लिए ये सारा स्क्रू को खोलना पड़ेगा, तभी जाकर के आप इसका कप को खोल सकते हैं, बगैर नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रोटर एडोप्टर जिसके ऊपर रोटर पूरा टाइट किया हुआ है एलिंकी बोल्ट से, ये भी हब के ऊपर टाइट किया हुआ है स्क्रू की मदद से। तो वो कहाँ से है बढ़िया से आप लोग देख लीजिएगा, किस तरीका से खोलना है उसको भी देख लीजिएगा। उसके बाद कप को कैसे फिटिंग करना है, एडजस्ट कैसे करना है, सारा कुछ मैंने डिटेल्स पे दिखाया है। तो एक भी ज़रा स्किप नहीं कीजिएगा, सारा पार्ट बाय पार्ट देखिएगा, वरना आप लोगों को बाद में दिक्कत आ सकता है। तो यहाँ पे मैं Freewheel साइड का यहाँ कप को खोलूंगा, तो उसके लिए जो एक्सेल आपका लगा हुआ था वही एक्सेल से आप लोग खोल सकते हैं। मेरे पास टूल्स है, लेकिन आप लोगों को दिखाने के लिए मैं सिर्फ एक्सेल से यहाँ पे खोल करके मैं यहाँ दिखा रहा हूँ। तो वही वाला एक्सेल जो लगा हुआ था वही सी एक्सेल से मैं यहाँ पे ठोक करके कप को खोल ले रहा हूँ। कुछ नहीं करना है, ऊपर से सिर्फ एक्सेल को रखना है और ऊपर से हथौड़ी का मदद से आपको ठोक करके कप को निकाल लेना है। कप जो होता है ये कॉलर कप होता है, जिसके ऊपर थोड़ा सा रिंग टाइप का बना हुआ रहता है, जिसका मदद से ये हब के ऊपर टिका हुआ रहता है, ये अंदर की तरफ घुसता नहीं है। तो यहाँ पे आप लोग कप को चेक कर लीजिएगा, राइट साइड पे दिक्कत नहीं था, फिर भी यहाँ पे कप जो है डैमेज हो चुका है, कप जो है अंदर की तरफ घुस चुका है, बहुत ज्यादा ये अंदर की तरफ आ चुका है, तो उसको भी चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस तरीका से मैं यहाँ पे स्क्रू को दिखा रहा हूँ। स्क्रू को सारा कुछ यहाँ पे आप लोगों को खोल लेना है, जो कि फोर हेड फोर हेड का स्क्रू आता है, जो कि आप प्लस हेड भी बोल सकते हैं। सारा एक एक करके यहाँ पे खोल लेंगे। इधर भी आपका छह बोल्ट ही रहता है, छह स्क्रू रहता है, उस सारा को यहाँ पे खोलना है। उसके बाद आप लोग देखिएगा ये एडोप्टर के साथ ही यहाँ रोटर जो है बाहर की तरफ निकल के आ जाएगा। उसके बाद आप लोग आसानी से कप को खोल सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बोल्ट सारा खुल चुका है। यहाँ पे अपना जो है एडोप्टर के साथ ही रोटर यहाँ पे बाहर आ चुका है। तो देख लीजिएगा इस तरीका का होता है एडोप्टर, जो कि हब में फिटेड रहता है। अभी का अपडेट जो हब आ रहा है डायरेक्ट होल किया हुआ रहता है, उसके ऊपर आप लोग डायरेक्ट रोटर को लगा सकते हैं। अभी का में आ रहा है, लेकिन पहले इस टाइप का आता था। तो इस हब कप वगैरह टूटने से पूरा एकदम सारा कुछ खोल के निकालना पड़ता है, तभी जाकर के आप कप को चेंज कर सकते हैं। इसीलिए कंपनी वालों ने अभी नया अपडेट में पूरा एकदम हब के ऊपर ही होल बना दिया, जिसके ऊपर आप लोग रोटर को लगा सकते हैं। तो चलिए लेफ्ट साइड वाला कप भी यहाँ पे खोल लेते हैं। वसी तरीका से जैसे कि एक्सेल का मदद से यहाँ पे ठोक करके खोल लिए थे पहला वाला, उसी की तरह यहाँ भी खोल लेंगे दूसरे साइड वाला भी कप। तो दूसरे साइड वाला भी कप यहाँ पे खुल चुका है। उसके बाद मैं दोनों का कप, दोनों कप को यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, नया और पुराना। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नया कप को, जो कि मेरा हाथ पे है, जो कि दो टाइप में आता है, एक कॉलर कप आता है, एक प्लेन कप होता है। अगर हम लोग प्लेन कप को यहाँ पे बैठाएंगे तो नॉर्मली क्या होगा, ये जाकर के पूरा एकदम हब के अंदर जाकर के बैठ जाएगा, अंदर की तरफ चला जाएगा, ये कभी टाइट नहीं हो पाएगा। जितना आप हब बेयरिंग को टाइट करेंगे या हब कॉन को टाइट करेंगे, ये अंदर की तरफ धंसते जाएगा, इसीलिए ये कभी सक्सेस नहीं होगा। इस पर लगेगा सिर्फ कॉलर कप, जो कि ऊपर से जाकर के टिक जाए ये कॉलर के वजह से। लेकिन किसी किसी में इसका भी प्रॉब्लम आता है। तो देख सकते हैं जो पुराना वाला कप का कॉलर है वो बहुत ही पतला है और नया वाला का कितना मोटा है। इसके वजह से जो डिस रोटर वाला एडोप्टर है वो बैठने नहीं खोजता है। तो उसका भी मैं यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों को मैं दिखा दूंगा किस तरीके से आप लोगों को बैठा लेना है। तो चलिए यहाँ पे कप दोनों को बैठा लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखा देते हैं क्या अगर प्रॉब्लम आता है तो क्या करना है आप लोगों को। तो इस तरीके से कप को सीधा रख करके कोई भी सिलाई रेंच या कोई भी लोहा रख करके ऊपर से अगर सीधा हाथों से हथौड़ी चलाएंगे, हैमर चलाएंगे, तो यहाँ पे अपना कप जो है बैठ जाएगा पूरा आसानी से। तो यहाँ पे अपना कप जो है दोनों साइड का बहुत ही बढ़िया तरीका से बैठ चुका है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सामने से। दोनों साइड का मैंने कप बैठाते हुए दिखाया नहीं है, सिर्फ सिंगल साइड का दिखाया है किस तरीका से आपको बैठाना है। दोनों का दोनों कप यहाँ पे अपना जो है बैठ चुका है। तो यहाँ पे चेक कर लीजिएगा क्या प्रॉब्लम का बात मैं कर रहा था। तो यहाँ पे अपना जो है एडोप्टर को बैठाने का बाद बहुत टाइम पे क्या होता है, वो कप के वजह से ये एडोप्टर ऊपर की तरफ रह जाता है, बीच में गैप रह जाता है। उसके बाद आप लोग स्क्रू को लगाते हैं, टाइट करते हैं, तो उस टाइम पे क्या होता है, एडोप्टर थोड़ा सा बेंड टाइट होता है। उसके बाद अपना रोटर भी बेंड घूमने लगता है। ऐसा अगर आप लोगों को अंदर की तरफ से गैपिंग दिख रहा है तो उस टाइम पे जो है एडोप्टर को वापस निकाल करके इसको ग्राइंडर के मदद से जो है थोड़ा सा घिस देना है। किस तरीका से घिसना है, ऐसे ही नॉर्मली सीधा रखना है आपको, उसके बाद थोड़ा सा इस तरीका से घिस लेना है बढ़िया से ऊपर से नीचे तक। कप जो है थोड़ा सा हार्ड मटेरियल है, घिसने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन घिस जाएगा बहुत ही बढ़िया तरीके से। आपको एकदम चिकना कर लेना है, उसके बाद ही आपको फिर से बैठाना है। उसके बाद आप लोग देखिएगा एकदम सही से बैठ रहा है।
तभी
अभी अपना सारा बोल्ट को जो है यहाँ पे टाइट करना है एक एक करके। तो यहाँ पे अपना जो है सही से बैठ चुका है। इसके बाद एक एक बोल्ट को टाइट कर लेंगे। लेकिन यहाँ टाइट करने का एक ऑप्शन होता है जो कि मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, आप लोगों को बढ़िया से देख लीजिएगा। एकदम क्रॉस करके, जैसे कि रोटर पहले मैंने दिखाया था ऑपोजिट तरीका से, उसका पैटर्न मैं यहाँ सामने दे दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिएगा।
जैसे कि
जैसे कि एक नंबर को टाइट किए, ठीक ऑपोजिट उसका दो नंबर, ठीक उसका ऑपोजिट में आता है फिर तीन नंबर, फिर चार नंबर, फिर पाँच नंबर, तो छः नंबर। इसी तरीका से आपको टाइट करना है, तभी जा करके आपका जो है एडप्टर एकदम सही ढंग से एकदम सीधा बैठेगा और रोटर भी बेंड नहीं आएगा। तो यहाँ पे चेक कर लीजिएगा डिस्क ब्रेक साइड पे जो कि यहाँ पे हब कॉन देखिएगा तो उसके सामने ही जो एक्सेल का थ्रेड बना हुआ है वो पूरा घिस चुका है। तो ये हॉलो एक्सेल है, तो यहाँ पे अपना जो है पूरा डैमेज हो चुका है एक्सेल। इसके ऊपर कोई भी जोर ज़्यादा लगेगा तो ये टूट जाएगा। तो इसको हम अपना यहाँ चेंज कर लेंगे, उसके जगह नया एक्सेल यहाँ पे बैठा देंगे। अगर क्विक रिलीज एक्सेल आप लोगों के पास नहीं है तो यहाँ पे नॉर्मल एक्सेल को भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हाँ जो अंदर का बूस वगैरह है, चेकनेट वगैरह है, उसको आपको पुराना वाला एक्सेल का यूज़ करना पड़ेगा। नया वाला एक्सेल का आप लोग अगर यूज़ करते हैं तो ये क्या है, सही से फिट नहीं बैठेगा, क्योंकि ये कंपनी जो है बहुत अलग अलग चीज़ बनाता है, इसीलिए आपका सही से फिट नहीं बैठेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो मैं सिर्फ कॉर्न को रहने दिया हूँ, उसके बाद अपना बूस को और चेक नट को दोनों को ही चेंज कर लिया हूँ पुराना से। उसी तरीका से यहाँ दोनों साइड का ही अपना चेंज कर लेना है। यहाँ पे मैं अपना हाथ को YouTube गाइडलाइन के वजह से ही आप लोगों को दिखा नहीं पा रहा हूँ बढ़िया से। आप लोग देख करके समझ सकते हैं कितना ज़्यादा डैमेज हो चुका है मेरा हाथ, बहुत ही ज़्यादा पेन कर रहा था, तो इसीलिए सही से काम भी नहीं कर पा रहा था मैं, इसीलिए बार बार हाथों की तरफ ही मेरा ध्यान जा रहा था, इसी वजह से बार बार मुड़ मुड़ के देख रहा था मैं। तो एक साइड का चेंज हो चुका है तो दूसरे साइड का भी यहाँ पे मैं चेंज कर लूँगा। तो उससे पहले मैं यहाँ पे हब को जो है ग्रीसिंग करने किसी और को बोल दिया था, तो वो जो है ग्रीसिंग करके बॉल वगैरह लगा करके वो रेडी करके रख चुका है। तो आप लोगों को अगर नहीं पता है कितना बॉल लगता है तो नौ नौ पीस करके बॉल लगता है। ये ये वाला हब में दोनों साइड पे बढ़िया से ग्रीस लगाने के बाद आपको नौ नौ पीस बॉल लगाना है, एक साइड पे नौ, दूसरे साइड पर भी नौ, यानी अठारह बॉल लगता है एक व्हील पे। तो मैंने यहाँ पे बैठा करके रख लिया था, तो एक एक करके बैठा करके मैं नहीं दिखा पाया हूँ आप लोगों को, क्योंकि ज़्यादा ऑयल ग्रीस लगाने से मेरा हाथ पर दिक्कत आ सकता था, इसीलिए मैं किसी और से ये लगवाया और बॉल वगैरह सारा कुछ लगवाया, इसीलिए मैं यहाँ पे दिखा नहीं पाया हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे मैंने क्विक रिलीज़ वाला एक्सेल ही लिया है, सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए नॉर्मल वाला एक्सेल कैसे यूज़ करना है उस तरीके से मैंने आप लोगों को बता दिया था।
तो यहाँ पे क्विक रिलीज वाला एक्सेल जो है, जो डिस्क ब्रेक साइड है उस साइड छोटा वाला बूस्ट जो रहता है उस साइड पे बैठा लेना है। अगर इस टाइप का आपका हब है तो, अगर नॉर्मल वाला हब है तो उस पर बूस्ट नहीं रहेगा। दूसरे साइड पे यहाँ पे अपना हब कॉन लगाने के बाद जो है अपना बूस्ट, लंबा वाला बूस्ट को लगा लेने के बाद चेक नट को बैठाने के बाद फिर आपको Freewheel लगा लेना है। तो देख लीजिएगा किस तरीके से सबसे पहले मैंने यहाँ पे हब कॉन को यहाँ पे टाइट कर लिया बढ़िया तरीका से। और एक चीज़, आपको हब कॉन को जो है कोई भी प्लायर का मदद से या टूल्स के मदद से कोई भी चीज़ से आपको टाइट नहीं करना है। जितना आपका हाथों से टाइट होता है उतना ही आप सिर्फ टाइट कीजिएगा, वरना जो है आगे चल करके आपका व्हील जो है जैम कर सकता है, वो जैम घूमेगा, फ्रीली नहीं घूमेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड से मैंने यहाँ पे लगा लिया है। उसके बाद यहाँ पे क्विक रिलीज रॉड को लगाएंगे। क्विक रिलीज रॉड को लगाने के लिए स्प्रिंग का भी ध्यान रखना जरूरी होता है। जो मोटा साइड होता है वो बाहर के साइड रहता है, जो पतला वाला साइड रहता है वो एक्सेल साइड पे रहता है। इसी तरीका से दोनों साइड पे जो स्प्रिंग को बैठा करके फिर अपना जो फाइबर कैप वाला नट होता है उसको लगाना है। तो देख सकते हैं पतला वाला साइड जो है अंदर का तरफ डाला, बाहर में मोटा साइड है। उसके बाद फाइबर कैप वाला जो नट है उसको लगा लेना है। इसको जो है ज़्यादा टाइट यहाँ पे करना नहीं है, थोड़ा सा टाइट करना है। ज़्यादा टाइट करेंगे तो फिर फ्रेम में बैठने के लिए दिक्कत करेगा। तो यहाँ पे बैठ चुका है। उसके बाद अपना जो है Freewheel को लगा लेना है बढ़िया तरीका से। ज़्यादा टाइट करने का ज़रूरत नहीं है, जब आप पैडल करेंगे तभी अपना टाइट हो जाएगा। तो अपना सारा कुछ यहाँ पे रेडी हो चुका है। उसके बाद अपना जो है फ्रेम के साथ व्हील को अटैच करेंगे। उसके बाद अपना जो है सारा कुछ घुमा करके सारा कुछ आप लोगों को बढ़िया तरीका से दिखा देंगे कि सही से काम हुआ कि नहीं, आप लोगों को भी सामने से दिख जाएगा। क्विक रिलीज को भी यहाँ पे टाइट करने का जो तरीका होता है यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिएगा। यहाँ पे बहुत कोई जो है बहुत ज़्यादा टाइट करके ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसको लॉक नहीं करते हैं। तो इसको क्या करना है, इतना टाइट करने के बाद इतना ही प्रेशर से यहाँ पे आपको टाइट करना पड़ेगा ताकि अपना व्हील जो है लॉक रहे, ये खुले नहीं। अब बहुत टाइम क्या करते हैं, जितना घुमा करके टाइट होता है उतना ही टाइट करते हैं, लॉक नहीं करते हैं, ऐसे ही छोड़ देते हैं। उस टाइम पे अपना व्हील खुलने का डर होता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं व्हील जो है बहुत ही फाइनली यहाँ पे घूम रहा है। तो चलिए Cycle को सीधा करते हैं, उसके बाद आप लोगों को दिखा देते हैं जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम हटा के नहीं, यहाँ पे Cycle जो है सही से बना कि नहीं। तो ऊपर से चेक कर लीजिएगा, ऊपर से एकदम सही था, पहले भी आप लोगों को दिखा होगा। और नीचे से इसका दिक्कत हो रहा था जो कि यहाँ पे सामने से आप लोगों को दिख जाएगा। एक साइड से आप लोगों को पूरा क्लियर था और एक साइड से पूरा एकदम सटा हुआ था। यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा दोनों साइड ही सेम क्लियरेंस है, एकदम दोनों साइड ही इक्वल में गैप आप लोगों को मिल जाएगा देखने के लिए। किसी भी साइड आपका सटा हुआ नहीं है, जो कि प्रॉब्लम आप लोगों को पहले दिख रहा होगा। आप लोगों को मेरा काम कैसा लगा ये जरूर से कमेंट पे मुझे बताइएगा। अगर चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करके रख लीजिए ताकि नया video आते ही आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। बहुत बहुत शुक्रिया पूरा video देखने के लिए। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए मुझे। मिलते हैं किसी और video पर।